Hello friends, you all are welcome at Vector Educators. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम लोग एरर डिटेक्शन का पार्ट टेन करेंगे। इससे पहले के सभी वीडियोस अप टू पार्ट नाइन हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे अवेलेबल हैं। I hope आप सभी ने अभी तक वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे और अगर स्टिल उनमें से कोई वीडियो बाकी है तो आप उसको चैनल पे जाके इजीली देख सकते हैं। So now without wasting much time हम अपना आज का ही वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, the number of vehicles plying on the roads of Delhi is more than on the roads of Bangalore. यहाँ पे सेंटेंस कुछ ऐसा सेंस दे रहा है कि जो दिल्ली की रोड पे वाहन चलते हैं वो संख्या में बेंगलोर की रोड पे चलने वाले वाहनों से ज़्यादा हैं। मतलब यहाँ पे दिल्ली के नंबर ऑफ व्हीकल्स का कंपैरिजन बेंगलोर के नंबर ऑफ व्हीकल्स के साथ हो रहा है और हमें कंपैरिजन तो करना है, साथ में हमें इस नंबर ऑफ व्हीकल्स का रिपीटिशन भी अवॉइड करना है। तो जब हम रिपीटिशन अवॉइड करेंगे उस टाइम पे हमें यूज़ करना होता है देन दैट ऑफ। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं पार्ट सी में सिर्फ देन यूज़ हुआ है, देन दैट ऑफ यूज़ नहीं हुआ और हमें कंपैरिजन भी करना है और हमें रिपीटिशन भी अवॉइड करना है, इसलिए यहाँ पे देन दैट ऑफ आना चाहिए। लेकिन क्योंकि यहाँ पे सिर्फ देन आया है इसलिए एरर पार्ट सी में ही होगा। यहाँ पे देन के आगे दैट ऑफ भी आना चाहिए, तभी सही कंपैरिजन हो पाएगा। होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर है कि इसमें क्या एरर है और करेक्शन कैसे करना है, ये चीज़ भी आई होप क्लियर होगी। So now moving to our next question. अगला क्वेश्चन है हमारा, she could not bear his separation. मतलब यहाँ पे किसी लड़की की बात हो रही है जो किसी लड़के से अलगाव नहीं सहन कर सकती। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि एरर है पार्ट सी में हिज सेपरेशन में, वो इसलिए क्योंकि सेंटेंस कुछ ऐसा सेंस दे रहा है कि कोई लड़की है वो किसी लड़के से अलगाव नहीं सहन कर सकती, लेकिन यहाँ पे लिखा है हिज सेपरेशन। हिज सेपरेशन का सीधा मतलब निकलेगा उसका अलगाव, मतलब किसी लड़के का अलगाव। अब देखिए जब भी अलगाव होता है तो का नहीं होता, से होता है। तो वो जो लड़की है वो उसका अलगाव नहीं, वो लड़की उस लड़के से अलगाव नहीं सहन कर सकती, इसलिए यहाँ पे हिज सेपरेशन नहीं आना चाहिए। यहाँ पे सेपरेशन फ्रॉम हिम आना चाहिए। ये इसका सही स्ट्रक्चर हो जाएगा कि she could not bear separation from him. मतलब जब भी सेपरेशन होगा तो वो का नहीं होगा, सेपरेशन हमेशा किसी से होता है। तो होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर है कि इसमें क्या एरर होगा और करेक्शन हो जाएगा, हिज सेपरेशन को हम रिप्लेस कर देंगे सेपरेशन फ्रॉम हिम से। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है this is the road whose inauguration was done by the president. मतलब ये वही रोड है जिसका उद्घाटन राष्ट्रपति द्वारा किया गया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एरर है पार्ट बी में। अब मैं आपको रीज़न बताती हूँ कि पार्ट बी में एरर क्यों है। यहाँ पे बात हो रही है रोड की और रोड है एक नॉन लिविंग थिंग, लेकिन उसके लिए हमने प्रोनाउन हुज यूज़ किया। लेकिन एक रूल बोलता है कि हुज कभी भी हम नॉन लिविंग चीज़ों के लिए तो यूज़ करते ही नहीं है। तो जब हम हुज नॉन लिविंग चीज़ों के लिए यूज़ नहीं करते तो यहाँ पे हमने रोड के साथ इसे कैसे यूज़ कर लिया? ये तो कभी पॉसिबल ही नहीं है ना, ग्रामेटिकली दिस इज रॉन्ग, इसलिए एरर पार्ट बी में ही होगा। यहाँ पे दिस इज द रोड और फिर हुज आया ना, इस हुज को हम लोग रिप्लेस कर देंगे, मतलब इस पूरे फ्रेज को ही हम रिप्लेस कर देंगे द इनॉग्रेशन ऑफ विच से। तो यहाँ पे मैं आपको एक बार फिर से बता दूं कि ये जो पार्ट बी है इसमें एरर है और हुज इनॉग्रेशन ये गलत स्ट्रक्चर है सेंटेंस का, इसकी जगह पे आना चाहिए द इनॉग्रेशन ऑफ विच। ये इसका सही सीक्वेंस हो जाएगा। This is the road the inauguration of which was done by the president, क्योंकि रोड नॉन लिविंग है और नॉन लिविंग के लिए तो हुज यूज नहीं होता, नॉन लिविंग के लिए हमेशा विच यूज होता है, इसलिए यहाँ पे हुज को हटा के हमें विच लगाना है, तो हमें थोड़ा सा सेंटेंस में चेंज करना होगा। होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर है। तो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है it is difficult to say who is the better of the two players. अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो प्लेयर हैं और उनके बीच में हो रहा है कंपैरिजन, क्योंकि यहाँ पे हमें साफ-साफ कंपैरेटिव डिग्री बेटर दिख रही है। तो जब भी हम कंपैरिजन करते हैं तब कभी भी हम हु यूज़ नहीं करते हैं। पहली चीज़ तो ये, कंपैरिजन के लिए हम हमेशा विच यूज़ करेंगे। कंपैरिजन या फिर जब भी हमें सिलेक्शन करना हो कुछ लोगों के बीच में से किसी एक का, तब हम हमेशा विच यूज़ करते हैं। और एक दूसरी चीज़ कि ऑफ के पहले विच यूज़ होता है, ना कि हु या फिर हुम। हम कभी भी ऑफ के पहले हु या फिर हुम यूज़ नहीं करेंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पार्ट सी में ऑफ यूज़ हुआ है ना, और ऑफ के आगे हु यूज़ किया है, और मैंने आपको बताया कि इस तरीके का जो सीक्वेंस होगा वो गलत होगा। ऑफ के आगे हमेशा विच यूज़ होता है, इसलिए यहाँ पे एरर हो जाएगा पार्ट बी में। यहाँ पे हु नहीं आना चाहिए, यहाँ पे विच आना चाहिए। फिर सेंटेंस सही कुछ इस तरीके से दिखेगा, it is difficult to say which is the better of the two players. मतलब ये कहना मुश्किल है कि दो खिलाड़ियों में से ज़्यादा बेहतर कौन सा है। होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है, many women reconcile to the demands of their in laws. मतलब बहुत सारी महिलाएँ खुद ही समाधान कर लेती हैं अपने ससुराल पक्ष के लोगों की डिमांड के अनुसार। ये मीनिंग देगा सेंटेंस। अब देखिए यहाँ पे एरर है पार्ट बी में, क्योंकि यहाँ पे ये यूज़ हुआ है वर्ड रिकॉन्साइल। जब भी हम रिकॉन्साइल वर्ड देखेंगे सेंटेंस में तो हमें एकदम क्लिक हो जाना चाहिए कि रिकॉन्साइल के बाद हमेशा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यूज़ होगा, होगा और होगा ही। लेकिन यहाँ पे रिकॉन्साइल के बाद कोई भी रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यूज़ नहीं हुआ, इसलिए एरर पार्ट बी में हो जाएगा। रिकॉन्साइल के बाद हमेशा रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यूज़ होता है, इसलिए हमें यहाँ पे रिकॉन्साइल के बाद देमसेल्व्स लगाना होगा। तो सही सेंटेंस कुछ ऐसा दिखेगा, many women reconcile themselves to the demands of their in laws. Hope आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर है कि रिकॉन्साइल जब भी दिखे उसके पीछे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन फट से लगा दें। तो आज मैंने कुछ आपके साथ क्वेश्चन डिस्कस किए। होप आप सभी को ये सारे ही क्वेश्चन क्लियर होंगे कि इनमें क्या एरर है और उस एरर को डिटेक्ट करने के बाद उसको कैसे करेक्ट करना है, ये चीज़ भी क्लियर होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। और अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाया करेगी। कल फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.